हम इजराइल की केपिटल जरुसिलम ने आ चुके हैं जरुसिलम टेम्रेचर नो है इस टाइम ठंड बहुत है दोस्तों आप से भी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर अगर आप मेरा यूट्यूब चैनल पहले से ही देख रहे हैं तो आपको मालूम होगा, मैं आपको इसराइल गुमा रही हूँ, इससे पहले मैंने आपको डेटसी दिखाया इसराइल में, और डेटसी के रास्ते में जो डेजर्ट आया था वो दिखाया, और इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको तेलवीव का समुद्र दिखाया, और अब इसमें मैं आपको दिखाने वाली हूँ जयरुसिलम जयरुसिलम तीन धर्मों के लिए पवित्रमाना गया है इसाई, मुसलिम, यहुदी इस वाली सिटी में मैं पहुंची थी 17 मार्च को वहाँ जाकर हमें पता चला कि लॉकडाउन है लॉकडाउन की वज़े से मैंने जितना दी देखा मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहे हूँ दोस्तों एक इंट्रस्टिंग बाव तो मैं आपको बताना भूली गई मुझे यहां आकर पता चला कि जरुसिलम जो है मुझे यहां कर पता चला कि जरुसिलम 2017 से कैपिटल हो गया है सामने आप जो देख रहे हैं वो मेरी दीदी है यह जो दिवार आपको दिख रही है हमने इसको वेस्टन वॉल समझकर माथा टेक लिया क्योंकि हमें पता ही नहीं कि हम भी फर्स्ट टाइम आया हैं और लॉकड़ाओं की वज़े से वैसे था भी नहीं है आपर कोई और एक बात और मैं आपको बताना चाहूंगी जैरोसिलम जब आप आएंगे तो आपको गाड़ी अपनी अगर अपनी गाड़ी से आ रहे हैं तो गाड़ी पार्किंग के लिए बहुत आगे लगानी पड़ती है और यह तैयारी करकर आना कि आपको तीन-चार किलोमेटर च अरेबियन के लिए कहते हैं कि इनके जो प्यागेंबर थे वो यहीं से स्वर्ग को गएते हैं तो मुस्लिम के लिए जड़ा बहुत अवित्रत है और क्रिश्चन के लिए और यहूद्यू के लिए जैसा कि अव कि अबस्तिम आपने सुना यह अक्का मस्धित है इजा से लिए उनके प्रैंबर यहीं से स्वर्ग को गएते कि आधा क्यू आपको गोल्डबबत दिख रहा है वह अक्का मस्धीत है लिए सारा मस्डीत ही लिए को बंबर यहांieur तुर्गेंबर और तीन-चार किलोमेटर चलने के बाद हम पहुंचे इसके कोंप्लेक्स में और सामने आपको जो यह दिख रहा है इसके अंदर इसम असी का पार्तिव शरी रखा गया है आप देख रहे होंगे कि यह गेट बंद है लोकडाउन की वज़े से यह गेट बंद था इसमें एंट्री नहीं थी तो दुर्भागया पूर्ण हमें इसमें अंदर जाने नहीं थी और सामने जो आप देख रहे हैं मेरे फोटो की पीछे यह वेस्टन वॉल है यहां जाकर हम करने प्रे करी थी तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगर पसंद आए तो लाइक करिए सब्सक्राइब करिए शेयर करिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में थैंक यू